बाधा दूर करने के उपाय ऐसे में कुछ उपाय बतलाए गए हैं जिनें आप चुपचप बिना किसी को बताई हुए मन नकारात्मक विचर नहीं आएंगे और आपके सभी बिगड़े काम बन पड़ेंगे नमस्कार दोस्तों स्वाकत है आप सभी का हमारे चैनल भाग्येशाली तोटके में जिसमें हम सभी धर्मों की बहुत सारी रोचक और भाग्येशाली तोटके आप सभी तक बहुत ही अनोखे और मनमहग तरिके से पहुचाते हैं जो आपको कही और नहीं मिलेंगी इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करे और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखे किसी विशेश कारियों में सफलता है तू उसी दिन प्रातक काल गणिश जी को दुर्वा एवं लड़ू अर्पिक करके अपनी मनोकामना कहे एवं घर से बाहर जाते समय इनका आशिरवाद लेते हुए जाए सभी कारे निर्विगन रूप से संपन्न होंगी किसी महत्वपूर्ण कारे के लिए जाते समय अपने सर के उपर से एक चुटकी सिंदूर वार दे तथा उसे उत्तर दिशा की तरफ फैक दे आपके कारे पर किसी की नजर नहीं लगेगी जब आप घर से बाहर निकले तब अपने घर में किसी स्त्री मा बहन पत्नी या भावी के हाथ से एक चमच दही अत्वा कुछ मीठा खाकर घर से बाहर निकले कारियों में किसी भी प्रकार की बाधा का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा यदि बिजनेस अत्वा जॉब इंटर्व्यू से संभन्तित कारे से आप बाहर जा रहे हैं तो अपने दाय हाथ में दो इलाइची रखे तथा श्री श्री बोल कर उस इलाइची को खा जाए आप जो भी काम से बाहर जा रहे हैं वो कारे अवश्य ही सफल होगा घर से बाहर निकलते समय चार पक घर के पीछे की ओर चले फिर सीधे अपने कारे की तरफ निकल जाए आपको अपने कारे में अवश्य ही सफलता मिलेगी जब आप घर से बाहर निकले उससे पहले अपने साथ एक रोटी रख ले रास्ते में कोई जानवर जैसी ही कुट्ता या गाय मिले उस रोटी को आप उसे दे दे आपको कार्य में अवशे ही सकलता प्राप्थ होगी तो दोस्तो ये थी जानकारी बाधा दूर करने के उपायों के बारे में मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही कई उपायों के साथ अगर आप इस विशय में अपना कोई सुझाओ देना चाते हैं तो हमें नीचे दिये कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही एक टोटके के साथ दोस्तों सब्सक्राइब करें हमारे चैनल भाग्यशाली टोटके को और बेल आइकन को दबाए रोचक और भाग्यशाली टोटको से जुड़ी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए